आदमी के जीवन में तपस्या का भी महत्व है और संयम का भी महत्व है। जिस आदमी की जीवन शैली संयम प्रभावित होती है, इसका मतलब है उसके जीवन में धार्मिकता आई है। कुछ कुछ आत्माएँ ऐसी होती हैं जो साधुत्व को स्वीकार कर लेती हैं। बहुत सी आत्माएँ ऐसी होती हैं जो साधुत्व को स्वीकार नहीं कर पाती हैं। एक महाव्रत का मार्ग है और एक अव्रत का मार्ग है। एक बीच का मार्ग, मध्यम मार्ग और बताया गया, वह है अणुव्रत का मार्ग। विभिन्न धर्म संप्रदाय भारत में हैं। आस्तिक विचारधारा को मानने वाले लोग मिलते हैं तो कोई नास्तिक विचारधारा का समर्थक भी मिल सकता है। हमारे जगत में आस्तिक विचारधारा रही है तो नास्तिक विचारधारा भी रही है। आत्मा, कर्म, पुनर्जन्म में विश्वास करने वाले लोग हैं तो इनको न मानने वाले लोग भी दुनिया में रहे हैं। जैन आगम वांग्मय में नास्तिक मत के समर्थक का एक उदाहरण राजा प्रदेशी के रूप में प्राप्त होता है। राजा प्रदेशी नास्तिक मत का अनुयायी था और यूँ लगता है वह नास्तिक मत का कुछ विद्वान भी था, तर्कशील भी था। कि तार्किकता नहीं है तब तो चर्चा में टिक पाना भी मुश्किल है। संस्कृत में कहा गया मूकस तर्क विवर्जित है। तर्क रहित आदमी मूक होता है, वह क्या बोलेगा, क्या प्रश्न करेगा, तर्क करेगा जिसके पास तार्किक शक्ति नहीं है। राजा प्रदेशी के पास कुछ तार्किक प्रतिभा भी थी, ऐसा आगम के रायपसेनियम को पढ़ने से प्रतीत होता है।
चार्वाक दर्शन नास्तिक विचारधारा का प्रकटीकरण करने वाला है। चार्वाक का उद्घोष रहा, एतावानेव लोकोयम यावानिंद्रिय गोचर है। यह दुनिया उतनी ही है जितनी इंद्रिय गम्य है, आगे पीछे और कुछ नहीं है। इसलिए यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत भस्मीभूतस्य देहस्य पुनरागमनम कुतः। जब तक जियो सुख से जियो, खूब घी पियो। को थोड़ा पुराने जमाने की बात के आधार पर घी पीने की बात आई होगी तो कहा भी घी तो कैसे पिए, पास में इतना पैसा नहीं है, घी कैसे पिए। पैसा नहीं है तो लोन ले लो, उधार ले लो, खूब कर्जा कर लो और फिर घी खरीदो और घी पियो। क्योंकि भस्मीभूतस्य देहस्य, शरीर भस्मीभूत हो जाने के बाद कौन आने वाला कौन जाने वाला, कुछ नहीं है परलोक जैसी बात। यह नास्तिक चिंतन है, पर आस्तिक चिंतन कहता है भी आगे भी है पीछे भी है, ध्यान रखो। तो कोई आदमी सोचता है कि जनेन सद्धिम होखामी है हत्था गया इमे कामा, ये सारे काम भोग तो हस्तगत हैं, हस्तागत हैं, को जानी परे लोए अथिवा नथिवा पड़ो, परलोक का क्या पता है या नहीं। ये सुख, इंद्रिय सुख तो सामने प्रत्यक्ष है, परलोक की बात अप्रत्यक्ष है। स्वर्ग सुखम परोक्षम और मोक्ष सुख तो बहुत ही ज्यादा अत्यंत परोक्ष है। यह वर्तमान का सुख प्रत्यक्ष है, परंतु हमें दिखाई दे न दे, दिखाई न देने के आधार पर कोई नहीं हो सकता, यह सिद्धांत भी ठीक नहीं लग रहा है। तो अणुव्रत की आचार संहिता ऐसी है जो आस्तिक आदमी के लिए भी काम की है, और मेरा सोचना है नास्तिक आदमी के लिए भी वह काम की है। मुझे कोई कहे कि मैं नास्तिक आदमी हूं, आप बोलो अणुव्रती बनूं या नहीं बनूं, मैं स्वर्ग नहीं मानता, पुनर्जन्म नहीं मानता, आत्मा को नहीं मानता, पुण्य पाप को नहीं मानता, अब मैं अणुव्रती बन सकता हूं क्या? मुझे कोई पूछे तो मैं उसे परामर्श देना चाहूँगा, भाई वेलकम है, वेलकम, अणुव्रती बनो, हमारी ओर से वेलकम है तुम्हारा। तुम भले नास्तिक हो, भले तुम पुण्य पाप के फल को मत मानो, भले स्वर्ग नरक मत मानो, पर वर्तमान जीवन को तो मानते हो ना, तुम इंसान हो यह तो मानते हो ना, इतना सा मानते हो तो अणुव्रती तुम बन जाओ, बन सकते हो। अणुव्रत की आचार संहिता भले जैन हो तो भी काम की है, सनातनी हो तो भी काम की है, मुसलमान हो तो भी काम की है। जैन अजैन कोई भी हो, बस मानव चाहिए, मानव के लिए काम की है, गृहस्थ मानवों के लिए काम की है। इसलिए यह आचार संहिता मानवीय है, यानी मानव मात्र के लिए। साधुओं की तो बात छोड़ दे, वो तो महाव्रतों के पथानुगामी होते हैं या उन्हें होना चाहिए। बाकी आमतौर से सबके लिए अणुव्रत का मार्ग सुसाध्य भी है कुछ अंशों में, और उपयोगी भी है और कल्याणकारी भी है। अणुव्रत की आचार संहिता मानवीय आचार संहिता कैसे हुई कि अणुव्रत की आचार संहिता में ऐसी बातें हैं। अणुव्रत की आचार संहिता में बात है कि नशा मत करो, नशा मुक्त रहूँगा, यह संकल्प है, यह मानव के लिए काम का है। नशे से कितनी समस्याएँ पैदा हो सकती हैं और नशे की गिरफ्त में जो लोग आ जाते हैं अनेक प्रकार की कठिनाइयों से वे घिर सकते हैं। आर्थिक समस्या भी हो सकती है, शारीरिक समस्या भी हो सकती है, मानसिक समस्या, भावात्मक समस्या, पारिवारिक समस्या, परिवार में झगड़ा होता हो जाता है, परिवार दुखी हो जाता है नशेड़ी आदमी का। तो अनेक प्रकार की समस्याएँ संभावित बन सकती हैं। तो ये नशा नहीं करने की बात जैन के लिए भी काम की है, नॉन जैन के लिए भी काम की है, किसके लिए काम की नहीं है। ऐसा नहीं कि जैन के लिए तो नशा करना नुकसानदेह होगा, बाकी सब के लिए नुकसानदेह नहीं होगा। ऐसा नहीं कि आस्तिक के लिए तो नशा करना गलत है, नास्तिक के लिए गलत नहीं है। तो नशा करना तो किसी के लिए भी कष्टप्रद बन सकता है। इसलिए यह मानवीय आचार संहिता है कि जैन, नॉन जैन, आस्तिक, नास्तिक, हिंदू, मुस्लिम सबके लिए काम की है।
अणुव्रत की आचार संहिता कहती है कि अहिंसा के मार्ग पर चलो, तोड़ फोड़ मत करो, निरपराध की हत्या मत करो, निरपराध आदमी को मत मारो, प्राणी को मत मारो, चलने फिरने वाले जंतुओं को मत मारो। यह सब के लिए काम की है। जैन हो, नॉन जैन हो, कोई भी हो, प्राणियों को मत मारना बेकार में अच्छी बात है, सबके लिए स्वीकार्य होनी चाहिए। इसलिए अणुव्रत की आचार संहिता मानवीय आचार संहिता है। अणुव्रत की आचार संहिता कहती है प्रामाणिकता रखो, ईमानदारी रखो। अब ईमानदारी किसके लिए काम की नहीं है? व्यापारी हो, मजदूर हो, राजनीति में काम करने वाला हो, समाज में काम करने वाला हो, डॉक्टर हो, वकील हो, कोई भी हो, नैतिकता सबके लिए काम की है। इसलिए यह अणुव्रत की आचार संहिता मानवीय आचार संहिता है कि यह सबके लिए हितावह है। तो नशा मुक्ति की बात, अहिंसा की बात, नैतिकता की बात और इंद्रिय संयम की बात, संग्रह सीमा की बात सबके लिए अच्छी है कि संग्रह की सीमा रखो। गरीबी की रेखा की बात आती है तो अमीरी की की अमीरी की रेखा भी क्यों नहीं हो सकती? भी यह अमीरी की रेखा या गरीबी की रेखा, इन दोनों को ही पार भले मत करो। गरीबी की रेखा से नीचे होना ठीक नहीं है तो अमीरी की रेखा से ऊपर भी क्यों रहो? यानी संग्रह की सीमा। परम पूज्य आचार्य तुलसी ने विसर्जन की बात बताई थी। विसर्जन का हम अर्थ यह बता रहे हैं कि सीमा कर लो, इतने से ज्यादा पैसा मैं अपने स्वामित्व में नहीं रखूंगा। जैसे कि 31 मार्च 2014 के बाद इतनी रकम से ज्यादा मैं अपने पास नहीं रखूंगा। यह व्रत हो गया, यह आपके लिए अध्यात्म की दृष्टि से लाभप्रद हो गया। अब अगर ज्यादा राशि है उसकी कोई व्यवस्था करनी पड़ेगी आपको। 31 मार्च के बाद उतनी सीमा से ज़्यादा राशि नहीं रखनी है और आपके पास ज़्यादा राशि अभी है तो 31 मार्च तक तक आपको वो समाप्त करनी पड़ेगी। तब आपने सोच लिया भी अब यह राशि है तो मैं किसी संस्था को डोनेट कर दूं ताकि उसके तो कोई समाज सेवा में काम आएगी, मेरे व्रत की पालना में अब अनुकूलता बन जाएगी।
तो आपने जो व्रत लिया कि ज़्यादा नहीं रखूँगा, इसको संग्रह की सीमा कह दें, इच्छा परिमाण कह दें, या किसी दृष्टि से भले विसर्जन कर दिया, आपने इच्छा का विसर्जन कर दिया, आसक्ति का त्याग कर दिया, इस सीमा से ज़्यादा मैं नहीं रखूँगा। तो अणुव्रत कहता है संग्रह की सीमा करो। अणुव्रत ब्रह्मचर्य का निर्देश भी दे रहा है कि ब्रह्मचर्य की साधना भी यथासंभव करो, परस्त्री गमन से बचो, दुष्कर्मों से बचो। तो बहुत अच्छी बात है, सबके लिए काम की बात है। आमतौर से यह तो साधारणतया सबके लिए काम की है ये बातें। इसलिए अणुव्रत की आचार संहिता को मानवीय आचार संहिता कहा जा सकता है। परम पूज्य आचार्य महाप्रज्ञ जी ने जनता को अहिंसा यात्रा के माध्यम से संदेश दिया था। नैतिकता की बात उन्होंने बताई, अहिंसा की बात बताई। जनता में मैत्री भाव रहे। अणुव्रत की आचार संहिता कहती है सांप्रदायिक सहिष्णुता रखो, तो अच्छी बात है। एक संप्रदाय के लोग अपने संप्रदाय में आस्था रखें, ठीक है, कोई बुरी बात नहीं है, पर दूसरे संप्रदाय के कार्यकलापों में बाधा तो पैदा नहीं करें। आपका अपना संप्रदाय है, आप उसका विकास करते हो, उसकी सुरक्षा करते हो, कोई बुरी बात नहीं है, पर दूसरे संप्रदाय के लोगों को तकलीफ देने का प्रयास तो मत करो। इतने असहिष्णु मत बनो कि दूसरे संप्रदाय के लोगों को तुम आंख से देखना भी न चाहो, या उनके पर्वों में, त्योहारों में बाधा पैदा करने का प्रयास करो, उनके कार्यक्रमों को व्यथित बाधित करने का प्रयास करो, ऐसा मत करो। इस रूप में सांप्रदायिक सहिष्णुता भी रखो। सर्व संप्रदाय समभाव भले नहीं हो सके हर संदर्भ में, समभाव हर संदर्भ में न भी हो सके, सद्भाव रखो भी सबका भला हो, सब कल्याण के मार्ग पर चले। हम सब इस सृष्टि के अंग हैं, सब मैत्री भाव रखे। तो अन्य संप्रदायों के प्रति भी सद्भावना और सहिष्णुता की भावना रखो। ये अणुव्रत की आचार संहिता की धारा किसके लिए काम की नहीं है। हाँ, दूसरे संप्रदाय को आप माने यह आवश्यक नहीं, पर कम, कम से कम दूसरे संप्रदायों को तकलीफ देने का प्रयास से लक्ष्य मत करो। अणुव्रत कहता है पर्यावरण के प्रति जागरूक रहो, पर्यावरण संबंधी समस्या पैदा मत करो। तो अच्छी बात है कि तुम अपनी ओर से पर्यावरण के संदर्भ में प्रॉब्लम समस्या पैदा हो ऐसा काम तो मत करो, संयम रखो, तो पर्यावरण संबंधी कष्ट भी किसी को न हो।
पानी का संयम रखो, बिजली के प्रयोग का संयम रखो, अनावश्यक विद्युत का उपयोग भी मत करो, अनावश्यक पानी को बहाओ भी मत। पानी पर ध्यान न दे तो खूब बहाया जा सकता है, पानी बह सकता है। जल नहाने में काम आता है, जल को तो जीवन कहा गया, जलम जीवनम, जल को जीवन कहा गया। तो जल जीवन है, यानी जीने के लिए बहुत अनिवार्य है। वह जल असंयम के कारण से कितना बहता होगा, नहाने में कितना पानी लगता होगा। थोड़े पानी से अच्छी तरह स्नान अगर हो सकता है तो ज़्यादा पानी को लापरवाही से क्यों बहाना चाहिए। जीव हिंसा की बात भी जुड़ी हुई है पानी के असंयम के साथ। तो पानी के संयम के प्रति भी जागरूकता, विद्युत के प्रयोग के संयम के प्रति भी जागरूकता, संयम का संदेश अणुव्रत दे रहा है। आचार्य तुलसी की जन्म शताब्दी वर्ष का घोष भी यही है, जन जन में जागे विश्वास, संयम से व्यक्तित्व विकास। जन जन में यह विश्वास जागे कि संयम से व्यक्तित्व का विकास हो सकता है, संयम से चेतना का विकास हो सकता है। तो अणुव्रत की आचार संहिता को स्वीकार करने के लिए जैन बनना आवश्यक नहीं है। अणुव्रत की आचार संहिता को स्वीकार करने वाले के लिए अणुव्रत अनुशास्ता को अपना गुरु मानना भी आवश्यक नहीं है। अणुव्रत की आचार संहिता को स्वीकार करने वाले के लिए यह मुख वस्त्रिका बांधकर सामायिक करना भी आवश्यक नहीं है। जैन मंदिर में जाना भी आवश्यक नहीं है। किसकी उपासना करो न करो वह आपका एक अलग मुद्दा है। आप तिलक किस तरह लगाते हो यह आपका अलग मुद्दा है। आप मुख वस्त्रिका बांधकर धर्मोपासना करते हो या खुले मुंह करते हो यह अलग मुद्दा है। इन मुद्दों को अणुव्रत की आचार संहिता में कोई स्थान नहीं है। किस गुरु को आप मानते हो यह आपकी अपनी इच्छा है। इस बात को भी अणुव्रत की आचार संहिता को स्वीकार करने में कहीं प्रश्नायित करने की अपेक्षा नहीं होती है। अणुव्रत एक बात कहता है कि तुम्हारा आचरण मानवीय यानी अच्छा होना चाहिए। आचरणों को अच्छा रखो। उपासनात्मक धर्म तुम्हारा अपना, तुम तुम्हारी इच्छा। आचरणात्मक धर्म जीवन में जरूर रहना चाहिए, यह अणुव्रत की शर्त है, अणुव्रत का कथन है। वैसे अणुव्रत जैन धर्म से जुड़ा हुआ है, अणुव्रत श्रावक के लिए पाल्य है, तो अणुव्रत आंदोलन के रूप में जो अणुव्रत है, ग्यारह नियमों के रूप में जो अणुव्रत है, शिक्षक विद्यार्थी आदि विभिन्न वर्गों के लिए जो वर्गीय अणुव्रत हैं, उन अणुव्रत के नियमों के लिए जैन धर्मावलंबी बनना कोई आवश्यक नहीं है। तो अपेक्षा इस बात की है कि जीवन में शुद्धता रहे। आप जिस किसी क्षेत्र में काम करें, चूंकि गृहस्थ हैं, आपको कार्य भी करने होते हैं जीविकोपार्जन के लिए, उस क्षेत्र में आप अणुव्रत की आचार संहिता को बनाए रखने का प्रयास करो, नैतिकता प्रामाणिकता को बनाए रखने का प्रयास करो। आप व्यापारी हैं तो व्यापार में प्रामाणिकता का प्रयास आप करें, ऐसा काम्य है यथासंभव। आप डॉक्टर हैं, आप डॉक्टरी पेशे में प्रामाणिकता रखने का प्रयास करें। आप वकील हैं तो वकील के धंधे में प्रामाणिकता का प्रयास करें। जिस किसी क्षेत्र में आप कार्य करें, उस क्षेत्र में उस क्षेत्र संबंधी शुद्धता रखने का प्रयास करना, यह अणुव्रत की आवाज है, यह अणुव्रत का संदेश है। आदमी सोचे, यह जीवन अनंत काल का तो है नहीं, मानव का जीवन अनंत काल का नहीं है। मानव का क्या, देवों का भी जीवन अनंत काल का नहीं है। अनंत काल का जीवन किसी का नहीं है। केवल मोक्ष में रहने वाले जीव ऐसे हैं, वे अनंत काल तक वहां रह, रह, रहेंगे, और कोई जीव ऐसा नहीं है तो एक ही जन्म में हमेशा रहेगा। बस सिद्ध जहां विराजमान हो गए हैं मोक्ष में, उनको कोई हिलाने वाला नहीं है, कोई स्थान उनसे खाली कराने वाला नहीं है। आपके पास तो कोई आ जाए भी स्थान खाली करो, खाली, हमारे पास भी कोई कभी आ जाए कि स्थान खाली करो, स्थान खाली करना पड़ सकता है। हमारे परम पूज्य आचार्य भिक्षु को तो स्थान छोड़ना ही पड़ा था, तो हमारे से कोई स्थान खाली करा सकता है, परंतु सिद्ध आत्माओं से कोई स्थान खाली नहीं करा सकता। वे तो वहां जम गए सो जम गए, अब अनंत काल तक कोई उनसे स्थान खाली कराने का साहस भी कैसे कर सकेगा? साहस कोई कर भी ले, उसका साहस फेल हो जाएगा। कोई सिद्धों से स्थान खाली कराने की बात सोचेगा तो।
हमारा जीवन मनुष्य का जीवन है तो मानव हैं तो दानव की तरह न जिए, मानव हैं तो शुद्धता का जीवन जीने का प्रयास करें एक सीमा में कम से कम। ठीक है, साधु सब नहीं बन सकते, सब महात्मा नहीं बन सकते, कम से कम दुरात्मा भी तो हम नहीं बने। अरे महात्मा नहीं बन सकते तो कम से कम दुरात्मा भी तो नहीं बने। परमात्मा अभी नहीं बन सकते तो सदात्मा तो बने। सदात्मा बन जाएंगे, इसका मतलब अणुव्रत का प्रभाव हमारे जीवन में आया है। और जो अणुव्रती बन गया है वह कुछ अंशों में तो सदात्मा बन गया, ऐसा कहा जा सकता है। तो अणुव्रत एक मानवीय आचार संहिता है, उस पर मनन किया जाए और उसको गृहस्थ लोग आत्मसात करने का प्रयास करें। और मेरा तो अणुव्रत नाम से भी इतना कोई मोह नहीं है, अणुव्रत नाम से मोह नहीं है, तो जीवन अच्छा बने। आप अणुव्रत के नाम से अच्छी बातों को स्वीकार करो और किसी नाम से स्वीकार करो, मुझे तो कोई आपत्ति नहीं लग रही है। आदमी अच्छा बने, अणुव्रत बने, एक और कोई व्रत के नाम से बने, अणुव्रत की भावना जीवन में आनी चाहिए, यह हमारे लिए काम्य है।